लोकसभा चुनाव के चलते देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ममता बनर्जी के गढ़ पश्चिम बंगाल में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल के बालुरघाट में आज पीएम मोदी ने चुनाव प्रचार के लिए जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने ममता बनर्जी और टीएमसी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि संदेशखाली में महिलाओं के खिलाफ अपराध से पूरा देश डरा हुआ है, क्योंकि टीएमसी ने पश्चिम बंगाल को घुसपैठियों और गुंडों को पट्टे पर दे दिया है। मोदी ने कहा कि टीएमसी को लगता है कि दलित, आदिवासी और गरीबों को अपनी मर्जी के मुताबिक घूमने की आजादी नहीं है, लेकिन यह चुनाव उन्हें बताएगा कि बाबा साहेब आम्बेडकर के लोकतंत्र में दलित, वंचित लोग और आदिवासी टीएमसी के गुलाम नहीं है। टीएमसी, जिसने आदिवासी महिलाओं को घुटने पे ला दिया है, जल्द ही घुटनों पर आ जाएगी।
নমস্কার। কেমন আছেন বালুরঘাটবাসী? আপনাদের সকলকে আমার বিনম্র প্রণাম। आज पूरा बंगाल कह रहा है 4 जून 400 पार, 4 जून, 4 जून, 4 जून, आबार एक बार, आबार एक बार। बंगाल के गरीब, दलित, आदिवासी और महिलाओं का कल्याण होगा। इसलिए जब से मोदी का एक गारंटी कार्ड आया है, टीएमसी के लोग डबल बौखलाए हुए हैं। इन्हें लगता है कि इतने दिनों से तो ये लोग मोदी की योजनाओं को बंगाल के लोगों तक पहुंचने से रोक रहे थे, गरीबों को पीएम आवास नहीं मिलने दे रहे थे, हर घर नल के जल, हर घर जल का जो मिशन है उसको गांव तक नहीं जाने दे रहे थे, केंद्र मनरेगा का पैसा भेजती थी, ये रोक कर बैठ जाते थे। अब इन्हें लग रहा है अब तो मोदी ने हर गरीब तक योजनाएं पहुंचाने की गारंटी दी है। अगर बंगाल के गरीब को मोदी के कामों का लाभ मिल जाएगा, गरीब आगे बढ़ जाएगा, तो टीएमसी की दुकान ही बंद हो जाएगी।
और इसलिए ये लोग झूठ और अफवाह फैलाने पर उतर आए हैं। लेकिन मेरे बंगाल के लोगों को पता है, मोदीर गारंटी होलो गारंटी पूर्ण होवार गारंटी। साथियों, हमारे बंगाल ने, बालुरघाट ने देश को कितना कुछ दिया है। यहाँ के आदिवासी समाज के त्याग और बलिदान का देश पर बड़ा कर्ज है। बांग्लादेश युद्ध में युवा चुरका मुर्मू के बलिदानों को कौन भूल सकता है। आज बीजेपी यहां आदिवासियों, दलितों के सम्मान के लिए लड़ रही है। ये बीजेपी सरकार ही है जिसने आदिवासी समाज के सम्मान में जनजातीय गौरव दिवस मनाने की शुरुआत की। हमारी सरकार ने बंगाल में आदिवासी बच्चों के लिए आठ नए एकलव्य आवासीय विद्यालय खोले हैं। और ये बीजेपी है जिसने द्रौपदी मुर्मू जी को देश को पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनाया है। दलितों के सम्मान के लिए भी बीजेपी बाबा साहब आंबेडकर से जुड़े पंच तीर्थों का विकास कर रही है। लेकिन भाइयों बहनों, दूसरी ओर टीएमसी जैसी पार्टी है जो दलित, आदिवासी महिलाओं को अपना बंधक बनाकर रखना चाहते हैं। इसी बालुरघाट में तीन आदिवासी महिलाओं ने बीजेपी को ज्वाइन किया था, तो टीएमसी के गुंडे वहां आ धमके थे। टीएमसी के लोगों ने उन महिलाओं को घुटनों के बल बैठाकर माफी मांगने को मजबूर किया। टीएमसी को लगता है कि दलित, आदिवासी, गरीब अपनी मर्जी से चलने के लिए आजाद नहीं है।
लेकिन ये चुनाव इन्हें बताएगा कि बाबा साहब आंबेडकर के लोकतंत्र में दलित, वंचित, आदिवासी टीएमसी के गुलाम नहीं है और नहीं रहेंगे। आदिवासी महिलाओं को घुटनों पर बैठाने वाली टीएमसी, ये पूरी की पूरी टीएमसी जल्द ही घुटनों पर आ जाएगी।